दो साल से केस दर्ज कराने के लिए भटक रहे हैं निवेशक। ये अपडेट नोएडा से है, जो 11 नवंबर 2020 की सबसे बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ हमें मिली है। Bikebot के खिलाफ केस दर्ज कराने के लिए मेरठ पहुँचे निवेशक। थाना ईओडब्ल्यू मेरठ सेक्टर की यहाँ पर एक लेटेस्ट न्यूज़ हमारे पास आई है। आप देख सकते हैं ईओडब्ल्यू के दफ्तर के आगे ये दोनों निवेशक अपनी परेशानी को लेकर यहाँ पर पहुँचे। पूरी खबर, ग्रेटर नोएडा Bikebot फर्जीवाड़े में फंसे कई निवेशकों ठगी के खुलासे के दो साल बाद भी रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए भटक रहे हैं। सोमवार को दिल्ली और हरियाणा के निवेशक सूरजपुर स्थित पुलिस कार्यालय और दादरी कोतवाली पहुँचे, लेकिन उन्हें मेरठ भेज दिया गया। मेरठ ईओडब्ल्यू थाना पहुंचकर भी उन्हें निराशा हाथ लगी। अब उन्होंने कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने का मन बनाया। Bikebot फर्जीवाड़े के आरोपी पर शुरुआत से ही पुलिस शिकंजा कसने की ढिलाई बरतती रही है। इसके चलते दूसरे प्रदेशों में यहाँ आए कई निवेशकों को निराशा निराश होना पड़ा है। इस मामले में लाखों लोगों से ठगी की गई। इसके बावजूद कुछ माह पहले तक केवल सत्तावन केस दादरी कोतवाली में दर्ज हुए थे। कुछ दिन पहले दादरी पुलिस ने चौदह नए केस दर्ज होने की जानकारी दी। बदरपुर दिल्ली के रहने के रमेश ने बताया कि वह अपनी साथी लखनऊ और हरियाणा के सतीश के साथ सोमवार को सूरजपुर स्थित कार्यालय गए थे और उन्हें दादरी थाने भेज दिया गया। दादरी पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज करने की मांग की गई तो उन्हें मेरठ ईओडब्ल्यू के पास भेज दिया गया। ईओडब्ल्यू ने कहा कि शिकायत की प्रति तो ले लेंगे, लेकिन कोई रिसीविंग नहीं देंगे। रमेश ने बताया कि उनकी तरफ से कई निवेशक केस दर्ज कराने के लिए भटक रहे हैं। तो दोस्तों, हालात बहुत बद से बदतर हैं। इस थाने से उस थाने, इस विभाग से उस विभाग के पास निवेशकों को भटकाया जा रहा है और कहीं पर उनकी कोई एफआईआर दर्ज नहीं की जा रही और ना ही किसी तरह का कोई आश्वासन है। हालात ऐसे हैं कि निवेशक खून के आंसू रोने पर मजबूर हैं। शासन और प्रशासन केवल उनको धोखे दे रहा है, कोई उनका साथ नहीं दे रहा। वजह यही है कि इस वक्त निवेशक और न जाने कितने सैनिक अपने पैसे को लेने को परेशान है, लेकिन कहीं से कहीं तक उन्हें कोई रास्ता दिखता नज़र नहीं आ रहा। रही बात ईओडब्ल्यू की, तो जांच के नाम पर केवल गुमराह कर रही है। निवेशकों का पैसा देने की कोई प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं की गई है। नमस्कार दोस्तों।